नमस्कार दोस्तों पावरिश्ट्री की इस यूटीब चनल पर आप सभी का स्वागत हैं तो दोस्तों होजाय त्यार एक बार फिर से जूनिर एकाउंटिर जी हां मैं आपको बता रहा हूँ राजस्तान आवासन मंडल में राजस्तान आवासन मंडल यानि की राजस्तान आवसिंग बोर्ड आर एच बी में मैंने पहले भी आपको कहा था कि वेकेंसी आने वाली है और बहुत जल्द आएगी और इसकी अजेंसी है अब फाइनल हो चुकी है यह आप देख सकते हैं 8 चुलाही 2023 आपको पदों के बारे मैं जानकारी दूँगा तो राजस्तान आवसन मंडल में आप देख सकते हैं 311 पदों पर होगी बरतियां बार सरकार की सेंस्ता सीडे कराएगी बरति प्रिक्षा विस्तर तुगपती बहुत जल्द आ जाएगी आपके सामने 10-15 दिन के अंदर अंदर इसकी कंप्लेट वि जिनके सीटी में स्कोर कम हो रहा है जिनका सीटी केलियर नहीं हो पा रहा है उनको लगता है कि अपना सीटी में स्कोर कम है तो उनके लिए सुने रहा मोका है यानि बिना सीटी के आप जोनिर एकांटेंट बन सकते हैं यानि आपने सीटी दिया हो चाह सीटी नहीं दिया हो यानि इसमें CET exam का कोई रोल नहीं, यह आपके लिए सबसे बड़ी खुस कबरी है, अब आगा देश सकते हैं, परदीश की वियाओं के लिए राजस्तान आवासन मंडल ने बड़ी खुस कबरी दिये, मंडल विभीन वर्गों के 311 पदों के लिए जल्दी बरती निकालेगा पेले जो यह बड़ती है, राजस्तान अधिनस सेवा चैन बोड यानि की RSSB को करमचारी चैन बोड को दी गई, लेकिन करमचारी चैन बोड ने वेकेंसी करवाने से, जो है एक्जाम करवाने से वेकेंसी के लिए इनकार कर दिया, उसके बाद यह C-DAC को है, जो है इसका आ आवासन मंडल दुवारा, यह C-DAC अजेंसी आपको पता है, नेवी और एरपोर्स की प्रिक्षाओं का संचालन करती है, आप देख सकते हैं, इसकी स्कीम क्या रहेगी, और यह प्रिक्षाद जो है, ओनलाइन होएगी, क्या रहेगी, ओनलाइन होगा, एक्जाम है, एक्षाद का एक्जाम ओनलाइन होगा, और आप देख सकते हैं, इसमें लिखाओ है, एक सो पचास परशन, यानि तीन गंटे में करने होंगे, एक सो पचास परशन, जिसमें साट परशन तो आपके जनरल नोलेज के आएंगे, और नबे परशन, यानि कि नबे क्यूशन आ आपके आएंगे, एकाउंट के, किसके आएंगे, एकाउंट के, यानि कि नबे क्यूशन आपके जो है, एकाउंट के क्यूशन आपके आएंगे, सलेवस में, यानि कि देख सो क्यूशन होंगे, और आपकी नेगेटिव स्कीम भी होगी, इसमें यानि गल्ज क्यूशन करने टोटल् आप thri ribon k longevity होई ओगी ऑपके आपके एक सो पचास आपके होई गया है और एक सो पचास परशन आपके जो है तीन नमर को यह बात करते हैं पदों की ये एक्जाम आपके ओन लाइन हुझाएगा पदों की बात करें तो मैं आपको बता चुका हूं की पद जो है कनिस्ट लेखाकार की यानि जूर्य एकउटेंट के 50 पद आएंगे यानि कि जूनियर एकाउंटेंट के लिए 50 वदों पर बढ़ती होने वाली है ये देखी क्रमचारी चेन बोर्ड और MNIT की एसमर्ता के बाद दिया सी डेको मोका पहले क्रमचारी चेन बोर्ड से ही आपका जो है कॉंटेक्ट किया गया दास्तान आउसिंग बोर्ड द्वारा आपको पता होगा दो तीन बार इन्होंने निवीदा निकाली थी टेंडर लेकिन किसी नहीं इस पर हाने गी अब आप देख सकते हैं इसकी बात करें कि क्या इसमें रहने वाला है योगयता तो यह देख सकते हैं आप accountant accountant जो है उसमें तो आप देख सकते हैं यह आपका है लेकिन यह बरती है junior accountant की तो आपने बात करते हैं junior accountant पे तो यह junior accountant के बार देख सकते हैं आप 100% direct requirement यानि कि 100% पदों पर सिद्धी बरती की जाती है और इसके लिए qualification क्या इन्होंने बता रखिये आप देख सकते हैं या तो बीकॉम यानि के उलकोमर्स के लिए ये भी एक सबसे अच्छी बात है कि के उलकोमर्स कै बढ़ते हूं इसमें मुका मिलेगा यानि आर्च और साइंस के उलकोमर्स होनी चाहिए यानि बीकॉम की होनी चाहिए आपके कोई परसेंटेज का क्राइटर है नहीं बीकॉम है लेकिन आपको दो वर्सका एक्स्पेंस भी चाहिए साथ में लेकिन यदि आपने एमकॉम कर रखिये सेकिंड डिवजन के साथ यानि एमकॉम चाहिए आपने आपके मनेजमेंट में कर रखिये यानि आपके अगर एमकॉम कर रखिये सेकिंड डिवजन यानि 48% से लेकर के आपके परसेंटेज है तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं ठीक है और फस्ट डिवजन है जिनके एमकॉम है उनको परात्मिक्ता दी जाहेगी लेकिन इसमें आपको कोई ज़्यादा गबराने की बात नहीं यादि आपने एमकॉम कर रखिये सेकिंड लीजन है तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं या भी कॉम के साथ में यादि दो साल का आपके एक्समें से तो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं और इस योगेता में भी बदला होने वाला है मैं बता दूँ कि ये योगेता भी चेंज करेंगी योगेता आपके केवल और केवल भी कॉम रखी जाएगी ये एमकॉम वगरा कुछ नहीं रखी जाएगी केवल योगेता भी कॉम रखी जाएगी केवल भी कॉम होनी चाहिए आपके ग्रेजिशन कोई परसेंटेज क्राइटेरा नहीं होगा यानि केवल आपके सनात्तक होनी चाहिए और सनात्तक होनी चाहिए वाने जी में इतनी ही आपकी योगेता रहेगी सेलेबस है, वह एक करमचारी चेन बोर्ड का जो जूनले अकाउंट से वैसा ही रखा जाएगा, जिसमें आपके एकाउंट आएगी, इसके अलावा आपके एकोनोमिक्स आएगी, इसके अलावा आपके ओडिट आएगी, और इसमें RSRGFR नहीं आएंगे, क्या नहीं आएंगे RSRGFR नहीं आएगे, यही सेलेबस रहेगा, इसके अलावा इसमें जो और सेलेबस में अपार्ट आएगा, इसमें आपके एक आएगा, राजस्तान एक्ट, आउसिंग बोर्ड RHB का एक्ट आएगा, यह आपके सेलेबस में आएगा, RHB एक्ट, RHB एक्ट आएगा, और साथ म के सेम ही रहेगी एकाउंट एकोनोमिक्स बीयो और अडिट लेकिन आरेच भी एक्ट आजाएगा जो आपके आरेसर और जीएपार सलेबस में उसकी जगें आरेच भी एक्ट आएगा और कोस्ट और जीएश्टी का पार्ट इसमें जुड़ेगा तो यह रहेगा आपका सलेब में उसके आप नोर्स पर्चीज कर सकते हैं इसके आरेच भी के भी अपनोर्स बहुत ही जल्दी लेके आएंगे थोड़ा सा सलेबस आजाए सलेबस तो लग यही रहना वाड़ा लेकिन आरेच भी एक कोस्ट एकाउंटिंग और जीएश्टी यह तोपिक ने इंक्लूड हो आर आरेश्टी आरेश्टी है